नमस्कार दोस्तों आसा करता हूँ कि आप लोग काफी अच्छा होंगे दोस्तों आप लोग देख रहे हैं पॉम्टवाई अनुराग चैनल और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बहुत साथ लोग मुझे बोल ले थे इसको कैसे साफ करना ये भी मैं आपको बतला दूँगा लेकिन दोस्तों कभी-कभी ऐसा आई डिस्चार्ज होता है जो कि सीरियस हिल्थ इसू का सिम्टम्स होता है यदि आप लोग क्विक एक्षन लेते हो तो आपके डॉग की जो आई है उसका बहुत ही अच्छे तरीके से केर हो पाएगा नहीं तो हो सकता है कि उसके आई से रोसनी चला जाए मतलब कि वो ब्लाइंड भी हो सकता है तो दोस्तो चलिए आज के इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले मैं अपने एप का खुद पर्मोशन करना चाहूंगा तो दोस्तो गौर से देखे इस एप को इस एप का नाम है डॉग एन ओनर इसमें आपको मिल जाएगा होम में डॉग सेंपू के बारे में क्योंकि अभी लॉकडाउन है तो सेंपू जल्दी से मिल नहीं रहा है तो घर पे ही कैसे आप प्रिपेर कर सकते हैं अपने डॉग के लिए बहुत ही बैतरीन सेंपू जो कि उसके हेर के लिए सही हो उसके सकीन के लिए सही हो तो आप लोग इस एप को इंस्टॉल कर सकते हो अभी उसमें सेंपू के बारे में नहीं होगा लेकिन कल साम तक उसमें अपडेट कर दिया जाएगा तो दोस्तो इस एप का लिंक है डिस्क्रिप्शन में और इसका नाम है Dog and Honor वहाँ से इंस्टॉल कर लिजे चलिए दोस्तो आज के इस टॉपिक के बार में बात करते हैं बीलियो को स्चार्ट करते हैं तो दोस्तो यदि आपके डॉङ में clean eye discharge है तो आपको किसी भी तरीके का टेंसर ने लेना है यह HEALTHI dog में बहुत ज्यादा नर्मल होता है कि यह जो बनता है वह नॉर्मल चीजों से बनता है जैसे कि उसके अचर starerd है उसके ऑईल से बनता है या फिर कुछ म्यूकस के बज़से बनता है या फिर कभी-कभी उसके आई में जो डस्ट चला गया उसके बज़से भी बनता है और यदि आपके डॉक के मुह पे बहुत ही तेजी से विंड ब्लू हो रहा है तो उसके बज़स अभी-कभी ये क्लीन इस साब करते जैं दोस्तों मैंने उड़ीजादा होट वाट वाटर मत लेजिए घट उन्डिय में बहुत ही ज्यादा मों झेसे ऑल कपड़ा डाल करके बॉल टैप में बना लिजे और अपने डॉक के आई से वो सिंपली हटा देजे कोई भी दिक्कत नहीं है अब दोस्तों मैं आपको बतलाने वाला हूं जहां पर आपको कुईक एक्सेल लेने की जरूरत है दोस्तों यदि आपके डॉक के आई से यलो इस य प्रॉब्लम होता है जिसको कंजंग्टि वाइटिस भी करते हैं दोस्तों इसमें आपके डॉक के से यह यह यहां पर आप लोगों को एक्सलेनिक जरूता है दोस्तों यह जो कंजंग्टी वाइटीस होता है इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं जैसी कि वो बर्ज से ही डिफेक्ट हो या फिर उसके टियर ग्लांड में प्रॉब्लम हो सकता है या फिर कोई इन्फेक्शन हो या फिर बाहर का कुछ ऐसा समान उसके आई में अटक गया हो तो उसके बज़स से भी होता है कभी कभी डिस्टेंपर के बज़स से भी होता है तो दोस्तों यदि आपके डॉग में कुछ ऐसा हो रहा है तो आप लोग अपने डॉग के पास और दोस्तो साथे साथ उस app को install कर लिजे, कल के date में आपको homemade sample के बारे में उसमें मिल जाएगा और भी बहुत सारी चीजे उसमें हिंदी में में डालने वाला हूँ, ठीक है? अभी बहुत सारी चीजे आपको English में मिलेगा, लेकिन हिंदी में भी आपको धीरे-धीरे मिलना स्टार्ट हो जाएगा तो आप लोग उस app को install कीजे और 5 star review देना मत बोलेगा और दोस्तो यदि आप लोग first time इस channel पर आये हो, तो channel को subscribe कर लो, इसी तरीके का red color में आपको subscribe मिलेगा और बाद में bell के icon को भी दबा सकते हो, और दोस्तो आप लोग हमारे Instagram page पर भी आना मत भूलेगा, उसका भी link description में डाल दूगा दोस्तो हम लोग मिलते रेंगे बहुत सारे वीडियो में, तब तक के लिए ठेक के और बाई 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 जहिन